सभी भाइयों को नमस्कार, स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल सनसनीवाल dairy farm पर। आज एक शानदार भैंस आपको दिखाएंगे। सामने आप देख पा रहे हैं, पिछले साल भी इसी भैंस की वीडियो हमने बनाई थी और आज अभी भैंस एक दो दिन में बच्चा देने वाली है। एक बार फिर से इस भैंस की वीडियो बना रहे हैं। बताना चाहूँगा जो भाई नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जो फेसबुक पे देख रहे हैं वो हमारे पेज को लाइक कर लें। आज मुजादपुर गांव में है और हरियाणा, जैसा कि मैं काफ़ी बार बोलता हूं कि ये हरियाणा जो है murrah की खान है और बहुत शानदार शानदार murrah का पशुधन यहाँ से निकलता रहता है। एक और लाजवाब बेजोड़ भैंस हम देख पा रहे हैं। आज का वीडियो अनूप भाई के यहाँ से लेके आ रहे हैं, मुजादपुर गांव से, हांसी के नज़दीक, उमरा सुल्तानपुर के नज़दीक मुजादपुर गांव है और बहुत अच्छी भैंस है। इसके बारे में बात करेंगे, भाई साहब से पूछेंगे। अनूप भाई नमस्कार, क्या हाल चाल है जी?
नमस्कार भाई साहब, बहुत बढ़िया।
तो भैंस बच्चा कब तक दे देगी भाई साहब?
यो पंद्रह तारीख तारीख को टाइम पूरा होगा।
तो आज कितनी तारीख होगी?
आज होगी ग्यारह तारीख,
ग्यारह तारीख होगी, तो चार दिन बाकी हैं अभी बच्चा देने के।
चार दिन।
ठीक है, तो भाई साहब कितना दूध पिछले साल, जैसे कि आपा शायद ये भी बोला था कि दूध इसकी लाइव मिल्किंग करवाएंगे पिछले साल भी वीडियो में।
भाई साहब ये चौथा महीने में आई थी, चौबीस किलो सात सौ ग्राम काटिया।
हाँ हाँ, चौबीस सात सौ, ठीक है।
हाँ, लॉकडाउन लगने के कारण वो लाइव नहीं चला पाई।
हाँ हाँ, अच्छा लॉकडाउन लग गया था, ठीक है, लॉकडाउन के कारण लाइव नहीं चला पाए।
हाँ,
चौबीस किलो सात सौ ग्राम दूध पिछले साल दिया था। अभी कौन सी बार बच्चा देगी?
तीसरी बार।
तीसरी बार बच्चा देगी।
हाँ, घर के पाली उड़ी, घर की तैयार की उड़ी।
ठीक है, अपने घर की पाली हुई भैंस, घर की तैयार की हुई है। इसकी इसका इसका बाप का पता है कौन है?
इसका बाप का तो नहीं पता।
और इसकी माँ का दूध कितना था?
इसकी माँ का सत्ताईस लीटर।
सत्ताईस किलो दूध माँ का था। एक बार चला के दिखाना भाई साहब। चौबीस किलो सात सौ ग्राम दूध जो है, इधर लो, चौबीस किलो सात सौ ग्राम दूध पिछले साल जो है भैंस ने दिया है। देखिए जी, बहुत ही सुंदर भैंस है, सींग भी बढ़िया, जैसा कि कई साल पहले जब murrah के जो कंपटीशन होते थे उस टाइम पे इसी सींग को पसंद किया जाता था। आजकल बिल्कुल छोटा सींग जो है वो मांगने लगे हैं, लेकिन बहुत अच्छे बच्चे पैदा करने वाली भैंस है। इसका एक कटड़ा भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए, बिल्कुल मोरनी की तरह जो है भैंस चल रही है, धीरे धीरे कदम रख के। चार दिन अभी बाकी हैं, तो चार दिन तक भैंस, मैं कहूँगा एक आध दिन तो भैंस का ऐसा निकलेगा जब बच्चा देने पे आएगी तो भैंस से चलना फिरना जो है, उठना बैठना जो है वो मुश्किल हो जाएगा। तो ये देखिए जी, बहुत ही बेहतरीन भैंस है। भाई साहब से बात करेंगे इस साल की क्या पोजीशन है। मैं एक बार रोकना भाई साहब, मैं बिल्कुल एक बार नज़दीक से दिखा देता हूँ भैंस। इसका कटड़ा भी पिछले साल का खड़ा है। पिछले साल की भी वीडियो लगभग हमने इसी पोजीशन में बनाई थी, लेकिन पिछले साल से अडर की जो क्वालिटी है, अडर का जो साइज है वो बढ़ा हुआ है। पिछले साल दूसरी बार की थी तो लगभग चौथे ब्यात तक जो है वो भैंस पूरे पीक पे जाती है। मैं नज़दीक से दिखाना चाहूँगा, आंखें देखिए, बिल्कुल काले कलर की, जो प्योर जो murrah नस्ल का जिनको पसंद किया जाता है, कोई माथे में वाइट बाल नहीं, सींग बहुत ही बढ़िया शरीर पे जचते हुए, और गर्दन देखिए काफ़ी बढ़िया, बिल्कुल काले रंग की है, नशे जो हैं शरीर पे चमक रही हैं। आर्डर देखिए वो भी उसके मामले में तो कहें कि बहुत ही लाजवाब है। ये देखिए जी, बिल्कुल ऊपर से लेके नीचे तक मेरे ख्याल से मीटर ख़त्म हो जाएगा। अगर एक मीटर हम लगाएं इसके इधर से लेके और पीछे तक तो मीटर ख़त्म हो जाएगा, लेकिन भैंस का आर्डर जो है वो ख़त्म नहीं होगा। थनों का गैप भी आप देखिए, बहुत ही सुंदर, बहुत ही लाजवाब भैंस है जी, बहुत ही बढ़िया। मज़ा आ जाता है ऐसी ऐसी भैंसें देख के या वीडियो बना के, और जो भाई वीडियो भी देख रहे हैं उनको भी हंड्रेड परसेंट मज़ा आ रहा होगा। तो अनु भाई आ, सारा कुछ पूछेंगे भैंस के बारे में। 24 किलो 700 ग्राम दूध दिया, उस टाइम पे कितना दाना खाती थी भैंस?
ये खाते जी दस किलो।
10 किलो। और क्या देते थे उस टाइम पे इतने दूध के?
हाँ। बस खड़ बंदोड़ा और चूरी।
खड़ बिंदोड़ा और चूरी, कोई घी, तेल, कैल्शियम?
ना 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 कुछ नहीं। हाँ, कैल्शियम तो देते थे।
अच्छा, कैल्शियम देते थे।
हाँ।
तो भाई साहब अभी जैसे ब्याने से पहले आप क्या यूज करते हो? अपने कई भाई तो घी तेल कुछ भी नहीं देते, और कई भाई घी देते हैं, कई तेल देते हैं, आप क्या यूज करते हैं?
हाँ हाँ। नहीं घी घी यूज़ करते हैं।
घी। कितना घी दे दिया होगा?
घी दे दिया होगा इसको दस किलो।
दस किलो घी दे दिया होगा। और तरीका क्या रहा घी देने का?
हाँ। बस खांड और घी।
खांड और घी।
हाँ।
नहीं, कैसे दिया?
जितना अपने आप खा जाती है।
अपने आप खा जाती है तो ठंडा करके देते हो या खांड और घी मिक्स करके?
ठंडा ठंडा करके मिक्स।
अच्छा, मिक्स करके, ठीक है।
हाँ।
तो भाई साहब इसका बेचने का विचार है या घर रखने का विचार है?
नहीं बेचेंगे दूध नापने के बाद।
अच्छा, दूध नापने के बाद बेचोगे।
हाँ।
तो लाइव मिल्किंग करवाओगे?
हाँ लाइव भी मिल्किंग करवाएंगे।
क्या उम्मीद करते हो पिछले साल से?
उम्मीद नो मान लो अट्ठाईस उनतीस।
अट्ठाईस उनतीस की उम्मीद है, ठीक है।
हाँ।
और उसी के बाद रेट करेंगे अगर, ठीक है, क्योंकि दूध तोल के बेचने का ही मज़ा अलग है।
हाँ उसी के बाद रेट करेंगे। हाँ।
और ये कटड़ा भाई साहब, ये कौन से बुल का है? इसी पिछले साल का है, एम उनतीस का कटड़ा है।
ये हाँ पिछले साल का है उनतीस का।
देखिए जी, बिल्कुल छोटे सींग का। और कितने महीने का हो गया? कितने महीने पहले वीडियो बनी थी?
नो मान लो चौदह पंद्रह महीने आ गया।
चौदह पंद्रह महीने का हो गया। देखिए जी, बहुत ही बढ़िया। और टेस्टिकल भी अच्छे हैं, थोड़े से बाल वाइट पूंछ में। और कटड़ा तो सौ परसेंट ही जो है कोई पशुपालक रखते नहीं है, घर बेच देते हैं। तो कटड़े के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर मैं भाई से पूछूंगा, लेकिन एक भैंस की वीडियो दो से तीन मिनट की ही बननी चाहिए। लेकिन आज की बात करें तो भैंस के पीछे से फ़ोन बंद करने का, कैमरा हटाने का मूड ही नहीं हो रहा है कि इस भैंस को हम अपने फ़ोन के आगे से, कैमरे के आगे से हटा सकें। तो अनु भाई कॉन्टैक्ट नंबर बता दीजिए अपना, कोई भाई अगर बात करना चाहे तो।
अठानवे एक सौ तेईस दस छः सौ चौबीस।
हाँ हाँ, अट्ठानवे एक सौ तेईस दस छः सौ चौबीस, ठीक है। एक ही नंबर देना, ज़्यादा देना भी मत।
एक ही नंबर।
अट्ठानवे एक सौ तेईस दस छः सौ चौबीस, इस नंबर पे आप फ़ोन कर सकते हैं। मुजादपुर भाई का गांव है। कैसी लगी वीडियो आप कमेंट्स करके ज़रूर बताना। और जल्दी लगभग एक महीने के अंदर मिलेंगे जी लाइव मिल्किंग के साथ। बहुत अच्छी दुधारू भैंस है, पूरे एरिया में जानी मानी भैंस है। इसी गांव से लास्ट का तीस सेकंड और लूँगा। जो हमारा भीमा नाम का बुल है, जो एचएसबी पे है, वो भी इसी गांव से गया हुआ है। अनूप भाई ने ही वो कटड़ा हमें दिलाया था। अनूप भाई, कितने दूध वाली भैंस है भीमा की माँ?
बीमा की नो मान लो अट्ठाईस।
उनतीस किलो दूध दिया दी।
अट्ठाईस उनतीस की है, ठीक है।
हाँ।
अट्ठाईस उनतीस किलो दूध गांव में किसी से भी आप आके पूछोगे, हर आदमी आपको ये गवाही देगा कि जी छब्बीस, सताईस, अट्ठाईस, उनतीस किलो दूध की भैंस है। और जिस मालिक के पास की थी, जिस मालिक के पास थी, उसके तो ऐसे हौसले थे कि वो कहता था मैं नए रिकॉर्ड कायम करूंगा भैंस से। अभी भैंस बूढ़ी होगी, दूसरे आदमी को दूध नहीं दिखाती और मेरे ख्याल से एक थन भी खराब हो गया। ठीक है दोस्तों, अनूप भाई की भैंस कैसी लगी आप हमें ज़रूर बताना कमेंट्स करके। और वीडियो फिर मैं कहूँगा बंद करनी पड़ रही है, लेकिन भैंस को देख के वीडियो बंद करने का मूड नहीं हो रहा है। इसकी अडर और थनों की क्वालिटी इतनी लाजवाब है कि इसको दिखाते ही रहें। तो ठीक है जी, मिलते हैं फिर और किसी अच्छी भैंस के साथ। और कैसी लगी वीडियो कमेंट्स करके ज़रूर बताना। सभी भाई जो भी लास्ट तक जुड़े हैं, सबको मेरी तरफ से नमस्कार।